जय हिंद दोस्तों, welcome to ias with harimohan. दोस्तों, मैंने अभी कुछ दिन पहले केरला स्टोरी का एक पोस्टर देखा। पोस्टर के बाद जब मैंने उस ट्रेलर को देखा तो मैं अपने अतीत में खो गया। अतीत में किस तरीके से, जब वो एक लड़की कहती है या एक लड़की को घेर कर दो तीन लड़कियां और बैठी रहती हैं, किस तरीके से उस लड़की को स्कार्फ पहनाया जाता है जो उसकी एक्ट्रेस है अदा शर्मा, और किस तरीके से भगवान की ताकत के ऊपर क्वेश्चन मार्क किया जाता है और जो कि एक प्रोपेगेंडा की फॉर्म में दिखाया जा रहा है। मैं उस पोस्टर को देख दिया, वो जो ट्रेलर था उसे देखकर ही कहीं ना कहीं एक अपने अतीत में गुम हो गया। तो मैंने असलियत में ये जो वीडियो था ये कश्मीर जो आपका केरला स्टोरी है इसी के ऊपर बनाने की सोची थी, लेकिन असलियत में जब मैं इसके नोट्स वगैरह बनाने लगा तो पता लगा कि it's not just a single story, it's a global agenda, global agenda of Islamization of this world. ये इस दुनिया को इस्लामाइज करने का एक ग्लोबल एजेंडा है। कैसे? देखिए, ये, ये विचार तो मैं पहले भी रख चुका हूं कि इस्लाम का जब जन्म हुआ तो वो कभी भी सिर्फ और सिर्फ रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट नहीं था, बल्कि from the very first day, पहले दिन जिस दिन से इस्लाम के बारे में प्रीच किया गया, धर्म का नाम रखा गया, तभी से साथ में ये पॉलिटिकल एजेंडा बना दिया गया। अब जैसे ही वह पॉलिटिकल एजेंडा बना, इससे जस्ट आगे वाली स्टेप में आप देखेंगे इस पॉलिटिकल पावर पर कब्जा बनाए रखने के लिए आपस में प्रॉफिट्स, प्रॉफिट, प्रॉफिट के जो खानदान वाले थे और फॉलोअर्स थे वो भी भिड़े, और मैदान करबला उसी का एक एग्जाम्पल है, जिसे भले ही ये लोग मुसलमान मुसलमान की लड़ाई कहते हैं, लेकिन असलियत में वो एक पॉलिटिकल वॉर था जिसमें एक सेक्शन ऑफ मुस्लिम्स जो फॉलोअर्स ऑफ प्रॉफिट था वो दूसरे सेक्शन मेनली जो उनके सक्सेसर्स थे, उनके फैमिली मेंबर्स थे, उनसे लड़ रहा था कि पावर किसके हाथ में होनी चाहिए, वो जो फॉलोअर्स हैं या वो जो फैमिली मेंबर्स हैं। और ये मैदान करबला का पहला वॉर जो आप दिखा, मतलब मैदान करबला देख रहे हैं, वो पॉलिटिकल, पॉलिटिकल जो मूवमेंट था उसका पहला वॉर था जो आपस में लड़ा गया। उसके बाद स्टेप बाय स्टेप अगर आप देखते हैं तो कॉन्टिन्यूअसली हर कदम पर जब अल्लाह का नाम लिया जाता है तो उसके साथ ये लाइन जोड़ी जाती है अल्लाह के साथ कि पूरी दुनिया, पूरी कायनात इनकी है। मैं भी मानता हूं अल्लाह, गॉड, भगवान, पूरी दुनिया इनकी बनाई हुई है। लेकिन प्रॉब्लम यहीं से है कि गॉड इज वन, अल्लाह एक है, बिल्कुल मानते हैं। गॉड इज सुप्रीम, अल्लाह सबसे ताकतवर है, बिल्कुल मानते हैं। Whole world belongs to God, पूरी दुनिया अल्लाह से के साथ बिलोंग करती है, ये भी मानते हैं। तो आप कहोगे लड़ाई कहाँ है? लड़ाई आपको इस वीडियो के लास्ट में कंक्लूजन में समझ, समझ में आएगी कि असलियत में खेल है क्या, जिसमें अल्लाह का नाम लिया जा रहा है, शायद प्रॉफिट का नाम लिया जा रहा है, कुरान का गलत इंटरप्रिटेशन किया जा रहा है और अपना एक पॉलिटिकल एजेंडा आज के दिन सरकार में बैठे, आज के दिन धर्म के नाम पर धार्मिक गद्दियों पर बैठे कुछ सिरफिरों का एक बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा है, जिसमें बहुत कुछ घालमेल या बहुत कुछ हौच-पौच हो रखा है। अब क्योंकि मामला केरला स्टोरी से जुड़ा हुआ है तो सबसे पहला एक सवाल, तो ये पॉलिटिकल एजेंडा का सबसे मामला समझिए। केरला स्टोरी में बॉल्स, आई बॉल्स को कैच करने के लिए, ध्यान आकर्षित करने के लिए एक फिगर दिया गया, बत्तीस हजार लड़कियां। हालांकि मेरा यह मानना है कि बत्तीस हजार का फिगर जैसे ही दिया गया था, एग्जैक्टली उसी मोमेंट पर जो एक्स वाई जेड शायद विपुल शाह कोई इनके डायरेक्टर हैं इस मूवी के, उसने कहीं ना कहीं कंट्रोवर्सी को न्योता दे दिया था। लेकिन असलियत में इस पूरे इस्लामिक प्रोपेगेंडा को डिफेंड करने वाले जो लोग हैं, जो एक आइडियोलॉजिकल शील्ड की फॉर्म में खड़े हो जाते हैं डिबेट और डिस्कशन में, उन्होंने असलियत में इस पूरे के पूरे रियलिटी जो इस मूवी में दिखाई जाने की कोशिश की जा रही है, उस पूरी रियलिटी से ध्यान भटका कर पूरी डिबेट को सिर्फ और सिर्फ बत्तीस हजार के फिगर पर अटका कर रख दिया। अब इसका एक अगला फेज समझिए कि मजे की बात यह है कि बड़े-बड़े डिबेटर्स जो हैं वो भी इस बत्तीस हजार की फिगर का जवाब देते देते ही थक गए, लेकिन कभी भी इस डिबेट का जो रियल कंसेप्ट था या रियल कंटेंट था वो निकाल कर ही नहीं लेकर आए या निकाल ही नहीं पाए। तो मेरी कोशिश ये है कि असलियत में इस बत्तीस हजार की फिगर से थोड़ा सा हट के आगे बढ़ा जाए, क्योंकि सवाल बत्तीस हजार का हो या केवल बत्तीस का हो, मेरी बात समझिए, सवाल अगर बत्तीस हजार का है तो भी और सिर्फ बत्तीस का है तो भी मेरे लिए एक बराबर है। मेरे लिए बत्तीस की भी वही इंपॉर्टेंस है जो बत्तीस हजार की है, क्योंकि अगर किसी के साथ गुनाह किया गया है, किसी के साथ फ्रॉड किया गया है और उस फ्रॉड में उस किसी को उलझाकर उसकी जिंदगी बर्बाद की गई है, उसे सीरिया के जंगलों में दफन कर दिया गया होने पर, सीरिया की रेत में दफन होने पर मजबूर किया गया है, आतंकवादी सुसाइड बॉम्बर बनने पर मजबूर किया गया है, या फिर किसी X Y Z I S I S के लड़ाके की बेड को गर्म करने के लिए उसको इस्तेमाल किया गया है, और वो भी धर्म के नाम पर धोखा दे के, तो मेरे लिए उस 32 औरतों की, 32 लड़कियों की स्टोरी भी उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितनी मैं 32,000 को कवर करने के लिए बनाऊंगा। क्योंकि जान जान है, तो मामले की सिंसियरिटी को समझिए, क्योंकि 32 के साथ हो या 32,000 के साथ हो, गुनाह करने की जो मानसिकता है वो एक जैसी ही होगी और वो हमेशा उतनी ही खतरनाक होगी। 32,000 के मामले में फर्क सिर्फ इतना है कि वो मामला क्योंकि बड़ा फिगर है तो लोग उस पर डिस्कस और डिबेट कर रहे हैं, लेकिन क्या सच में जो डिस्कशन हुआ, जो डिबेट हुआ, क्या सच में ये डिस्कशन और ये डिबेट जिस ऑब्जेक्टिव के लिए शुरू किया गया या इस मूवी से जो डिस्कशन और डिबेट शुरू होनी चाहिए, क्या वो सच में अचीव हो पा रही है? आंसर दो चीजों पर डिपेंड करता है, वोट बैंक पॉलिटिक्स, क्योंकि जो 32,000 की फिगर है शायद ही कोई सरकार इसे माने, और 32, सिर्फ 32 की अगर फिगर है तो शायद ही कोई सरकार इसे कंसिडर करे। दोनों चीजों में क्योंकि मामला सिर्फ और सिर्फ वोट बैंक का है, 32,000 फिगर को माना तो एक वोट बैंक गायब हो जाएगा, और केवल 32 को देखा तो दूसरा एक वोट बैंक गायब हो जाएगा। और कोई भी दुनिया की सरकार जो डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर रहती है वो कम से कम अपने वोट बैंक को नाराज नहीं करेगी, किसी भी सूरत में, किसी भी कीमत पर नहीं करेगी। इसे आप और मुझे समझ लेना चाहिए। तो सवाल पहला कि क्या डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर इस फिगर का कोई वैल्यू है? तो देखिए, मेरे हिसाब से जब तक कि एक ऐसी सरकार ना आ जाए जिसे उस पर्टिकुलर वोट बैंक की जरूरत है, तब तक इस मामले में बहुत ज्यादा सा असर नजर नहीं आएगा, इतना समझ लीजिए। हाँ, जिस दिन ऐसी सरकार, जैसे कि हम मान के चलते हैं कि बीजेपी एक ऐसी सरकार आ गई जो कि पर्टिकुलरली मुस्लिम वोट बैंक के लिए लालायित नहीं है, लालच में नहीं है, और उसे हिंदू वोट बैंक से ही जीत मिल जाती है और सेटिस्फाइड फॉर्म में जीत मिल जाती है, तो ऐसी सिचुएशन में मुझे नहीं लग, अ, मुझे ऐसी सिचुएशन में मुझे लगता है कि इस पार्टी से कुछ ना कुछ डायरेक्ट तो इनसे भी उम्मीद नहीं कर सकते, लेकिन इनडायरेक्ट वे में कुछ ना कुछ चेंजेस की उम्मीद की जा सकती है। अब क्योंकि ये मेरे और आपसे जुड़ा मामला है तो इसलिए हम इस चीज़ के अंदर समझें कि असलियत में एक ऐसी पार्टी की हमें ज़रूरत क्यों है जो कि मुस्लिम वोट बैंक के ऊपर ज-, अ, डिपेंडेंट नहीं है। क्योंकि असलियत में एक लंबे टाइम से अगर हम देखें तो Global Islamic Agenda जो है वो लगातार चल रहा है।
अगर इस दुनिया में मुसलमान मुसलमान के साथ शांति के साथ रहता है तो मुझे भी इस्लाम स्वीकार करने में कोई समस्या नहीं है। लेकिन समस्या तब शुरू हो जाती है जब एक मुसलमान ही दूसरे मुसलमान को, जो कि दूसरे फिरके से है, उसको एक्सेप्ट करने की कंडीशन में नहीं है और दो मुस्लिम देश भी आपस में प्यार से नहीं रह रहे हैं और वो भी इस्लाम के नाम पर ही एक दूसरे से लड़ रहे हैं और इस्लाम के नाम पर ही एक दूसरे की गर्दनें काट रहे हैं। क्योंकि बेसिक थॉट है वो है इंटॉलरेंस का है। इंटॉलरेंस ये कि I am not accepting your existence. जो प्रॉब्लम एक Non-Muslim फेस कर रहा है एग्जिस्टेंस की, कि मेरे को मुस्लिम जो है वो मेरी एग्जिस्टेंस मान ही नहीं रहा, ऐसे ही दो मुस्लिम्स के बीच में भी ये प्रॉब्लम है कि एक मुस्लिम जो एक फिरके को मानता है वो दूसरे फिरके की एग्जिस्टेंस को ही नहीं मानता। चाहे आप अजमेर शरीफ की दरगाह को मानने वालों के बारे में देख लीजिए कि दरगाह पे फूल और चादर चढ़ाने वालों को नक्शबंदी सिलसिले और दूसरे सिलसिले के जो लोग हैं वो मानते ही नहीं है। इसी तरीके से बरेलवियों का देवबंदी से 36 का आंकड़ा है, देवबंदियों का सुहरावर्दियों से 36 का आंकड़ा है और अहमदियाओं का सबसे 36 का आंकड़ा है। शिया सुन्नियों का आपस में आंकड़ा है और पाकिस्तान में तो शिया को वाजिब उल कत्ल माना गया है और अफगानिस्तान में हज़ारों को वाजिब उल कत्ल माना गया है कि उनकी हत्या कर दोगे तो तुम्हें जन्नत मिलेगी। अब यहाँ मैं कैसे एक्सेप्ट कर सकता हूँ एक ऐसे इंटॉलरेंट आइडिया, मतलब आइडिया को या कम्युनिटी को जो मेरी एग्जिस्टेंस को नहीं नकार रहा, मतलब मेरी एग्जिस्टेंस को नहीं मान रहा, वो अपने एक दूसरे वाली एग्जिस्टेंस को भी नहीं मान रहा। तो ऐसी सिचुएशन में वहाँ जाके शांति मिलेगी तो इसकी कोई गारंटी नहीं है। अब आ जाते हैं स्टोरी के ऊपर। तो एक तो वो वोट बैंक का मामला हो गया जिसकी वजह से मैं कंसर्न्ड हूं, और उस वोट बैंक में एक ऐसी पार्टी जो कहीं ना कहीं इसका एक, इस आइडिया का एक रेगुलर ट्रीटमेंट करे उसकी जरूरत पड़ती है। दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो माने या ना माने जियोपॉलिटिकल सिनारियो जो है वो भी आपकी सरकारों को, आपकी सरकारों को कहीं ना कहीं मजबूर कर देता है एक पर्टिकुलर डिसीजन लेने के लिए। जैसे एक मामला है कतर का, जो नूपुर शर्मा वाला मामला है, उसके मामले में थोड़ा सा आपको जियोपॉलिटिकल सिनारियो समझ में आ जाएगा। नूपुर शर्मा का मामला यह था कि तस्लीम रहमानी ने भगवान शिव और पार्वती के लिए कमेंट किया और वो भी एक कंट्रोवर्शियल कमेंट था। नूपुर शर्मा ने उसका जवाब देते हुए सवाल पूछा कि क्या मैं भी ऐसा बोलूं? उस मामले को फैक्ट चेकर का जैसा नाम का एक जलील इंसान शायद उसका नाम मेरे ध्यान से जुबैर खान, उसने उठाया और वायरल कर दिया। उसके अंदर कतर से लेकर सब कोई कूद पड़ा। असलियत में मामला कतर इसलिए कूद पड़ा, वो उस छोटे से देश को ना समझे कि ये एक छोटा सा देश है, असलियत में उसकी सिचुएशन को समझे कि ये OIC organisation of Islamic cooperation का मेंबर है। इसमें सत्तावन कंट्रीज हैं और सत्तावन कंट्रीज का इसका सिंगल एजेंडा ये है, protection of Muslim rights all over the world. पूरी दुनिया में मुसलमानों के अधिकार की रक्षा करना, protection of Muslim rights all over the world, पूरी दुनिया के अंदर मुसलमानों के क्या नाम है, अधिकारों की रक्षा करना। कोई मुसलमान दुनिया के किस हिस्से में क्या गलत कर रहा है उसकी किसी तरीके की कोई जिम्मेदारी ओआईसी की नहीं है। कोई मुसलमान कितना बुरे तरीके से ब्रूटली किसी को मार मार रहा है उसमें इस ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉपरेशन की कोई जिम्मेदारी नहीं है। कितना ज़्यादा माइनॉरिटीज़ को पाकिस्तान बांग्लादेश में ख़त्म कर दिया जाता है उसकी कोई जिम्मेदारी ओआईसी की नहीं है। रोहिंग्या कितने सारे हिंदुओं और बुद्धिस्टों को अपने गांव में 300-300 हिंदू बुद्धिस्ट एक कब्र खोद के उन्हें गाड़ देते हैं, ओआईसी उसकी गारंटी नहीं लेता। लेकिन ये सत्तावन देश जो कि दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी पंचायत है, यूनाइटेड नेशंस के बाद इतना बड़ा अगर कोई देशों का संगठन है तो यही है। और इनके पास दुनिया की जो इकोनॉमी का जो ब्लड है यानी कि ऑयल, वो इनके पास है, गैस इनके पास है। ये लोग इस चीज के लिए अगर आपने किसी भी तरीके से अगर आपने किसी भी तरीके से एट्रोसिटीज करने वाले मुसलमान या किसी भी मुसलमान पे किसी भी तरीके की कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करी तो ये छाती पीटना शुरू कर देंगे। ये सारे इकट्ठे होकर, वो मुसलमान गलत है सही है उससे मतलब नहीं है, उसके साथ जाकर खड़े हो जाएंगे मामले को सुलझे बगैर सुलझे बगैर। ये एक जियोपॉलिटिकल सिनारियो का बिटर ट्रुथ है, कड़वी सच्चाई है कि आप मार खाते रहिए, आप रिएक्ट नहीं कर सकते। रिएक्ट करेंगे तो सत्तावन देश on the name of Muslims आपकी सरकार पर टूट पड़ेंगे, इतना दबाव बनाएंगे कि आप कुछ नहीं कर पाएंगे। और यही सबसे बड़ी सिचुएशन है। या तो यहां पर चीन हो जो बुरके को स्कर्ट बना दे, दाढ़ी को फ्रेंच कट बना दे और चार कान पे इन ओआईसी वालों के मार के कहे कि औकात में रहो, चुपचाप बैठ जाओ, और उसके सामने ना ईरान बोले ना सऊदी अरेबिया बोले। या तो इतना ताकतवर है देश कि वो जो कर रहा है कर रहा है, या फिर वो इतना कमजोर है मतलब, या फिर उसे इनकी सुननी पड़ेगी। पूरी दुनिया में यही ड्रामा इस ओआईसी ने फैला रखा है। तो जियोपॉलिटिकली अगर आप देखें तो मेरा ऐसा मानना है कि ओआईसी की बहुत ज़्यादा सी हम ओआईसी एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो मुस्लिम्स को हर तरीके से सपोर्ट करता है, चाहे वो गलत है चाहे वो सही है। उसे सिर्फ और सिर्फ मुसलमान से मतलब है, मुसलमान की सिक्योरिटी से मतलब है। वो मुसलमान दुनिया के किसी हिस्से में क्या कर रहा है इससे मतलब नहीं है। क्योंकि मैंने खूब सर्च किया, मुझे अब तक ये दिखाई नहीं दिया कि क्या ओआईसी ने एक बार भी कश्मीर में हिंदुओं का जो एक्सोडस हुआ उसका क्रिटिसिज्म किया, या ओआईसी ने सैमुअल पैटी जो फ्रांस के अंदर मारा गया था उसका क्रिटिसिज्म किया, या एक बार भी ओआईसी ने हिंदू मंदिरों को तोड़े जाने का क्रिटिसिज्म किया, या ओआईसी ने जो टर्की ने एक जो चर्च थी उसे मस्जिद बना दिया, हया, आया सोफिया, उसको किसी तरीके से क्रिटिसाइज किया, या अपने देश में किसी तरीके से हिंदू या क्रिश्चियन या दूसरे देशों के या दूसरे धर्मों के राइट्स को सिक्योर करने की बात करी, दूसरे रिलीजन्स को सपोर्ट करने की बात करी। अरे वहां आप अगर मूर्ति पूजा तो छोड़ो, मूर्ति रख तक नहीं सकते तो क्या करेंगे यार। और वो पूरी दुनिया में मुस्लिम्स के राइट्स की तो बात करता है और अपने घर में कभी किसी दूसरे धर्म के बंदे को राइट्स देता ही नहीं है कि ये तो इस्लाम के खिलाफ है। This is clear intolerance of this OIC, क्योंकि उसका बेसिक थॉट समझिए। OIC being a Muslim organisation, rest of the world who are non Muslim, उनकी एग्जिस्टेंस इस दुनिया में इसकी नजर में है ही नहीं। इसकी नजर में इस दुनिया में उसकी एग्जिस्टेंस है ही नहीं, तो आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि ओआईसी किसी को क्रिटिसाइज करेंगी या कुछ भी। खैर, अब आ जाते हैं इस ग्लोबल एजेंडा के ऊपर। ये Global Islamic Agenda है क्या? सबसे पहली बात कि पहला शब्द whole world belongs to Allah. यहां एक बात ध्यान रखें कि अगर आप अल्लाह को गॉड या भगवान कहेंगे तो ये एक्सेप्टेबल नहीं है। अल्लाह अरेबिक वर्ड है तो अरेबिक वर्ड ही माना जाएगा, उसका किसी भी तरीके के कोई भी साइनोनिम को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा किसी भी मुस्लिम के द्वारा। ये यही है कि whole world belongs to Allah. मैं भी ऐसा ही मानता हूं कि पूरी दुनिया भगवान से संबंधित है, पूरी दुनिया भगवान ने बनाई है, विश्व का रचयिता वही है। मैं भगवान को भी अल्लाह का साइनोनिम मानने को तैयार हूं अगर अल्लाह का साइनोनिम भगवान माना जाए तो। अगला दूसरा पार्ट कि अल्लाह तो whole world belongs to Muslim. अल्लाह को मानने वाले जितने भी फॉलोअर्स यानी जो मुस्लिम्स हैं, पूरी दुनिया उनकी है, उनकी है तो हम कब्जा करेंगे। हम कब्जा करेंगे तो यहां पर यही एग्जैक्टली इसी वर्ड से, एग्जैक्टली इसी वर्ड से पॉलिटिकल एजेंडा जो है वो शुरू हो जाता है।
एग्जैक्टली इसी वर्ड से पॉलिटिकल एजेंडा शुरू होता है और यहां से अलग-अलग तरीके के हथकंडे अपनाए गए एक Non-Muslim को मुस्लिम बनाने के लिए। जैसे अगर आप देखोगे तो कभी जजिया लगाया जाएगा। मैं बार-बार बता चुका हूं कि भाई साहब जजिया को जस्टिफाई करने के सौ बहाने ढूंढते हैं, लेकिन मैं एक चीज कहता हूं, जजिया की डेफिनेशन लिखिए और उसमें मुस्लिम की जगह हिंदू कर दो, हिंदू की जगह मुस्लिम कर दो, और अगर उस परिभाषा से आप संतुष्ट होते हैं तो मैं जजिया को सही मानता हूं। अगर उस परिभाषा में आप इफ बट लगाते हैं तो इस जजिया को भी इफ बट में मैं भी तोलूंगा। साफ बात है, इसे समझिए कि असलियत में जजिया इसी तरीके से तीर्थ यात्रा महसूल यानी पिलग्रिम टैक्स के, यानी अगर आप कोई धार्मिक यात्रा करने जा रहे हैं तो आपको टैक्स देना पड़ेगा। उसके बाद स्लेवरी, सबसे इंपॉर्टेंट स्लेवरी के हारे हुए को दास बनाया जाए और उनकी औरतों को अपनी बिस्तर गर्म करने का सामान बनाया जाए। उसके साथ साथ अगर आप देखेंगे तो स्लोगन्स, स्लोगन्स यानी रिलीजियस स्लोगन्स जो कि असलियत में पॉलिटिकली मोटिवेटेड हैं, उसमें एक वर्ड हो गया जिहाद, दूसरी तरफ एक वर्ड हो गया शहीद, और यहां पर हो गया जिहाद, शहीद और गाजी। जिहाद, शहीद और गाजी, ये तीन शब्द हो गए, समझे। अब आप सोचकर देखिए, इसके साथ साथ जो डेमोलिशन ऑफ रिलीजियस श्राइन्स था, डेमोलिशन ऑफ रिलीजियस श्राइन्स, जितने भी मंदिर हैं, गुरुद्वारे हैं, इन सबको तोड़ा जाना, उनके जो गॉड्स हैं उनको ह्यूमिलिएट किया जाना। ह्यूमिलिएट का मतलब जैसे सोमनाथ का मंदिर है, सोमनाथ के मंदिर की जो शिवलिंग है उसको तोड़कर उसके पत्थरों को गाजिया, गजनी की जामा मस्जिद की सीढ़ियों पर रख दिया गया कि जाते जाते जब लोग इस पत्थरों पर चढ़ेंगे तो अपमान होगा और मैं बुत शिकन के रूप में मशहूर होऊंगा। इसी तरीके से फिरोज शाह तुगलक ने जो आ, क्या नाम है, ज्वाला देवी मंदिर था, उसमें ज्वाला जी, ज्वाला माता की मूर्ति के टुकड़े करके उन मूर्ति के जो टुकड़े थे उनको कसाईयों को दे दिया मांस तोलने के लिए। अब आप अंदाजा लगाइए कि कैसे जो गॉड्स हैं दूसरे धर्मों के, उनको किस तरीके से ह्यूमिलिएट किया जाए। ह्यूमिलिएशन ऑफ वुमेन Humiliation of women, of women, ये एक बहुत बड़ा हथकंडा था। आज भी अगर आप देखें तो भारतीय इतिहास उठाकर देखिए, राजस्थान में एक प्रथा थी साके की। साका क्या होता था? जब राजपूत अपनी सेनाओं के साथ कहीं भी जाते और मतलब किसी भी युद्ध, मतलब आर पार की लड़ाई में होते, तो वो एक भी राजपूत पीठ दिखा के वापस नहीं आता। उसी को कहा जाता था केसरी। और जो महिलाएं जिनको पता था कि हमारी फौज अब वापस नहीं आएगी, तो वो एक हवा, अग्निकुंड में अपनी आहुति दे देती, जिंदा कूद जाती, ताकि उनकी इज्जत को आंच ना आए और ये इस्लामिक आक्रांता जो है उसे नोच ना खाए। उसे कहा जाता था जौहर। केसरी और जौहर जब दोनों हो जाता और शहर की लगभग पूरी जो जनता है वो खाक हो जाती, उसी को कहा जाता साका। आप पूरे हिंदुस्तान का उठा इतिहास उठाकर देख लीजिए, हिंदुस्तान में कभी भी कहीं भी कोई भी साका नहीं हुआ। इन इस्लामिक आक्रांताओं से आने से पहले कभी कोई साका हिंदुस्तान के इतिहास में नहीं हुआ था। हालांकि साका किसी भी, मतलब जब यह साका हुआ, जब जब यह साका होता तो उस समय के सभी योद्धाओं के ऊपर एक कलंक था, मुंह पे कालिक थी कि उनके रहते एक पूरे शहर की महिलाएं और बच्चे अपमानित होने के डर से अपने आप को जिंदा चला जाए। सम्मान उन महिलाओं और बच्चों का जो अपनी इज्जत बचाने के लिए आ, अपनी जिंदा की आहुति डालते हुए देर ना लगाए, लेकिन मुंह पे कालिक उन लोगों के ऊपर जो उस समय जिंदा थे, योद्धा थे, जिंदा थे, लड़ सकते थे, लेकिन किसी वजह से नहीं लड़े, चाहे आपस की रंजिश, चाहे किसी और की वजह से। लेकिन ये जो साका है ये इस चीज का प्रतीक है कि औरतों की इज्जत लूटी जाती थी, चीरहरण किया जाता था, बाजारों में उनको लगभग बिना कपड़ों के बेचा जाता था और जितना हो सके अपमानित किया जाता था। तो कहीं साका हुआ, कहीं दास बनाई गई, कहीं नरसंहार हुआ, जैसे अकबर ने चित्तौड़गढ़ के अंदर चौबीस हजार के करीब चित्तौड़गढ़ वासियों का नरसंहार किया। तो हर जगह कुछ ना कुछ ऐसा हुआ जो कि एक तरीके से सामने वाले के दिमाग में डर बिठाने का काम करता हो और सामने वाले को, जिसे कहते हैं घुटनों के बल लाने के लिए एक टैक्टिक का काम करता हो। वो अलग-अलग लेवल पर अलग-अलग कुछ भी हो सकता है। अब इसका अगला फेज, ये जो पॉलिटिकल एजेंडा था ये 1453 में अपने पीक पर था, जब ऑटोमन्स का राइज होता है और इन ऑटोमन्स के राइज के बाद कॉन्स्टेंटिनोपल पे कब्जा करके यूरोप की मुख्य भूमि के ऊपर ये एंटर करते हैं और वहां से हमला करके ईस्टर्न यूरोप के देशों को जीतना शुरू कर देते हैं। अच्छा, पॉलिटिकल एजेंडा में हम फोर्सफुल कन्वर्जन को कभी नहीं भूल सकते, जिसके अंदर तलवार के दम पे आप फोर्सफुल कन्वर्जन को कभी नहीं भूल सकते, जिसके अंदर तलवार के दम पे आप किसी को भी कन्वर्ट करवाते थे। ठीक है, अब जब ऑटोमन्स थे तो ऑटोमन्स ने जहां जहां जीत दर्ज की वहां वहां इस्लाम जो भी अपनी विक्ट्री थी उसे विक्ट्री ऑफ इस्लाम कहकर पुकारा। और जैसे ही विक्ट्री ऑफ इस्लाम यानी रिलीजियस विक्ट्री की बात की गई कि हम जीते वो इसलिए कि this is the victory of Islam and this is due to Islam, this victory is due to Islam, यानी रिलीजन की जीत है और रिलीजन की वजह से जीत है। आज भी ऐसे बहुत सारे पाकिस्तानी जाहिल मिल जाते हैं जिसका तो ओवैसी ने भी खंडन किया कि इंडिया की हार, आ, इस्लाम के, आ, वो इस्ला, आ, पाकिस्तान की जीत इंडिया के ऊपर इस्लाम की जीत थी। तो ओवैसी भी कहता है कि अगर इस्लाम की जीत थी तो इससे पहले क्या हो रहा था ये बताओ। शॉर्ट में कहने का मतलब ये है कि अपनी विक्ट्री को जब इस्लाम से कनेक्ट कर दिया जाता है तो उस टाइम के सोशल और साइंटिफिक फैक्टर्स जो उस टाइम पर ऑटोमन एम्पायर के साथ थे उन्हें इग्नोर कर दिया गया। आम आदमी को सोशल और साइंटिफिक, साइंटिफिक फैक्टर्स समझ में वैसे भी नहीं आते। आपने अपनी जीत को इस्लाम की जीत और <clears throat> ड्यू टू इस्लाम, इस्लाम की वजह से जीत मान लिया, तो आम आदमी ने अपनी सारी अचीवमेंट जो है वो इस्लाम के इर्द गिर्द घुमाने की तैयारी करना शुरू कर दिया। यहीं से, यहीं से डाइवर्जन या यूं कहें downfall of, uh, Muslims in this world शुरू हो जाता है। उन्होंने हर चीज को अब इस्लाम के चारों तरफ या धर्म के चारों तरफ सोचना, बुनना, समझना शुरू कर दिया और यहां से मुस्लिम्स का डाउनफॉल शुरू होता है और कहीं ना कहीं rise of, rise of new powers देखने को मिलता है। असलियत में victory of Islam, victory of Islamic forces जो है वो कहीं ना कहीं forced, forced other religious groups to introspect, forced other religious groups to introspect. अब मामले को यहां देखेंगे कि यू, ऐसा नहीं है कि यूरोप वाले शांत बैठे, यहां आपको रेनेसा दिखाई देगा, रेनेसा के बाद आपको एनलाइटनमेंट दिखाई देगा।
एनलाइटनमेंट दिखाई देगा। लेकिन इंडिया भी चुप नहीं बैठा था, यहां पर भी आपको भक्ति सूफी मूवमेंट दिखाई देगा और सूफी मूवमेंट तो बाद की बात है, भक्ति मूवमेंट दिखाई देगा और social religious, socio religious reforms in Indian society start होता है। राइज ऑफ मराठा पावर इसी सोशियो रिलीजियस रिफॉर्म्स मूवमेंट का आउटकम था, ये याद रखिएगा। खैर, इंडिया अभी इतना ज्यादा यूनाइट नहीं हो पाया, प्रोग्रेसिव नहीं हो पाया जितना कि यूरोपियन वर्ल्ड प्रोग्रेसिव हो पाया। यहीं से वो जो Global Islamic Agenda था वो कहीं ना कहीं एक लंबे टाइम तक रुक जाता है। एजेंडा जो है वो लंबे टाइम तक रुक जाता है। और मेरा ऐसा मानना है, बहुत लंबे टाइम तक नहीं, कि अगर आप मुगल्स को भी देखेंगे तो 1707 में मुगल्स जो है वो साउथ की तरफ बढ़ने का लगातार कोशिश कर रहे होते हैं। इसी तरीके से ऑटोमन्स भले ही कमजोर हुए, लेकिन अभी भी इस्लामिक फोर्सेस काफी ज्यादा ताकतवर थी। लेकिन 1700 आते आते एक चीज साफ हो गई कि जितनी भी इस्लामिक फोर्सेस हैं उनके अंदर जो एनर्जी है वो कमजोर पड़ने लग चुकी है, वो लगभग लगभग धीरे धीरे खत्म सी होती जा रही है। अब हालात ये हैं कि वो जो इस्लामिक फोर्सेस हैं वो अपना बोझ, जो इतना बड़ा साम्राज्य उन्होंने बना लिया, ऑटोमन एम्पायर इसका बेस्ट एग्जाम्पल है, इतना बड़ा जो साम्राज्य उन्होंने बना लिया उसे भी नहीं संभाल पा रहे हैं। और यही कारण है 1700 के बाद ऑटोमन एम्पायर रुक चुका था और अब उसका डाउनफॉल शुरू हो चुका था, अब उसका एरिया बढ़ने की जगह कम होता जा रहा था। वही हाल मुगल्स का था और वही हाल दुनिया में जहां-जहां इस्लामिक फोर्सेस थी उन सब का था, वो हारती हुई दिखाई दे रही थी। यानी 1700 ऑनवर्ड्स आप देखते हैं कि एक तरफ जो क्रिश्चियनिटी है वो आगे बढ़ रही है और दूसरी तरफ जो इस्लामिक फोर्सेस हैं या जो मुस्लिम्स हैं वो कहीं ना कहीं कमजोर होते जा रहे हैं और वो पीछे हट रहे हैं। 1700 से 1800 या यूं कहें 1900 तक एक ट्रांजिशन फेज था जिसमें क्रिश्चियन पावर्स लगातार ग्रो कर रही हैं और इस्लामिक फोर्सेस या इस्लामिक पावर्स में लगातार डिक्लाइन होता जा रहा है। और 200 साल के बाद यानी लगभग लगभग 1900 के आसपास अगर देखा जाए तो पूरी दुनिया के ऊपर सिर्फ और सिर्फ यूरोप जो है वो छा चुका है, या तो वो क्रिश्चियनिटी के नाम पर, वैसे मेरा मानना है क्रिश्चियनिटी के नाम पर नहीं, वो मामला है नॉलेज के नाम पर। इस्लामिक वर्ल्ड ने दावा किया स्वॉर्ड के नाम पर, यूरोपियन वर्ल्ड ने दावा किया नॉलेज के नाम पर, और नॉलेज के अंदर भी ट्रेड एंड कॉमर्स के नाम पर। क्रिश्चियनिटी को इस्लामिक इस्लामिक वर्ल्ड ने इस्लाम को पॉलिटिकल अचीवमेंट्स के लिए यूज किया, अलग-अलग एरियाज को कब्जा करने के लिए यूज किया। जहां भी गए इस्लाम का नाम लेकर गए। यूरोपियंस कभी भी इस्लाम का नाम लेकर नहीं गए। बाद में इस्लाम को, सॉरी, बाद में क्रिश्चियनिटी को इंट्रोड्यूस किया, क्रिश्चियनिटी के नाम पर नहीं गए, पहले वो ट्रेड करने के नाम पर गए, नॉलेज के दम पर गए, ट्रेड करने के नाम पर, नॉलेज के दम पर। बाद में आम जनता से इंटरेक्ट करने के लिए धर्म का सहारा लिया, और वो भी बहुत ज्यादा लिमिटेड फॉर्म में। और धर्म और स्टेट के नाम के कंसेप्ट्स वैसे भी इनके काफी हद तक क्लियर हो चुके थे, ये अप्रिशिएबल बात थी। खैर, अब यहां पर first hijacking of global Islamic agenda दिखाई देता है। अब आप कहोगे ये फर्स्ट हाईजैकिंग क्या है? फर्स्ट हाईजैकिंग जो है वो असलियत में फर्स्ट हाईजैक किया गया यूरोपियन पावर्स के द्वारा। यूरोपियन पावर्स ने असलियत में जितने भी इस्लामिक कंट्रीज हैं, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद इनके ऊपर एक अलग ही लेवल का कंट्रोल एस्टेब्लिश करना शुरू कर दिया था। फर्स्ट कंट्रोल एस्टेब्लिश करना शुरू कर दिया था, और यहां इन्होंने इस्लाम को as a tool, Islam, Islam as a tool was used by European forces. European forces ने इस्लाम को एक टूल की तरह इस्तेमाल करना शुरू किया। इन्होंने जानबूझकर टूल की फॉर्म में सबसे पहले इस्लाम को यहूदियों का दुश्मन बनाया। ये यहूदी पहले क्रिश्चियनिटी के दुश्मन होते थे। उन्होंने यहूदियों और क्रिश्चियनों की तो दोस्ती करवाई और यहूदियों को ले जाके इस्लाम यानी इस्लाम को मानने वालों से भिड़ा दिया। यानी इजराइल जो है वो अब दुश्मन बन चुका है अरब कंट्रीज का। तो पहला तो कंट्रोल ये था जिसके ऊपर रिलीजन का इस्तेमाल करके रिलीजियस कॉन्फ्लिक्ट को अपने फेवर में लाया गया। ईरान और सऊदी अरेबिया की जो पुरानी दुश्मनी थी उसे और बढ़ाया गया। इसके साथ अब अगर आप देखते हैं तो पाकिस्तान को बनाया गया और पाकिस्तान को इंडिया से लड़ाई रखने के लिए कश्मीर का नारा दिया गया और कश्मीर के पीछे मुसलमान होने का नारा दिया गया। शॉर्ट में कहने का मतलब यह है, इन यूरोपियन पावर्स ने इस्लाम को बहुत तरीके के साथ इस्तेमाल किया as a tool, as a tool to rule this world. इस दुनिया पर राज किए रखने के लिए इस्लाम का रा-, राज, मतलब इस्लाम का सहारा लिया गया। लेकिन नाइनटीन सेंचुरी में एक समस्या और आ चुकी थी। समस्या सबसे पहली ये आ चुकी थी कि असलियत में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के अंदर जो ऑयल था वो लगभग लगभग इस बेल्ट के देशों के पास ऑयल और गैस सबसे ज़्यादा है और इसी रूट, इसी सेक्शन के पास ट्रेड रूट भी मौजूद है। अब आप सोचकर देखिए, इसी सेक्शन के पास तेल और गैस भी मौजूद है। ये तेल और गैस प्रेजेंट वर्ल्ड इकोनॉमी का ब्लड है। ये ऑयल और गैस प्रेजेंट वर्ल्ड इकोनॉमी का क्या है? ब्लड है। और ये जो ब्लड है, इस ब्लड को कंट्रोल करने वाले यूरोपीय ये मुस्लिम कंट्रीज हैं। अब यूरोप को यही तो डर था कि यार ये जो मुस्लिम कंट्रीज है, अगर ये ज़्यादा मुस्लिम होना शुरू हो गए तो हमारा क्या होगा। इसलिए यहाँ पर चार प्लान किए। पहला, इजराइल को बिठाओ, ये फर्स्ट हाईजैकिंग थी, अभी आऊंगा केरला स्टोरी पे। पहला, इस्लाम इजराइल को बिठाओ। दूसरा, कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट करवाओ कि अलग-अलग देशों में जितने कॉन्फ्लिक्ट हो उतना अच्छा है, सर, आम जनता का सरकार से, सरकार का आम जनता से, और दो देशों का आपस में कॉन्फ्लिक्ट इतने करवाओ कि हथियार लेने के लिए यूरोप के देशों पे भागते रहें। तीसरा, लोगों को कहो कि जितना ज़्यादा हो सके इस्लाम को फॉलो करें, ताकि वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बारे में बात ही ना करें। इसीलिए आज भी पूरे इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर जितने भी देश हैं उनमें एक टर्की को छोड़ दिया जाए जिसके पास कुछ वेपन इंडस्ट्री की एक नॉलेज है, बाकी दुनिया में किसी भी देश के पास वेपन इंडस्ट्री को, मतलब बाकी किसी भी इस्लामिक कंट्री के पास ना तो पेट्रोल निकालने या गैस निकालने की टेक्नोलॉजी है, ना कोई हथियार बनाने की, ना और कुछ। ईरान कोशिश कर रहा है, लेकिन अमेरिका और इसराइल मिलकर उसको जितना बुरी तरीके से धो रहे हैं और दुनिया के दूसरे इस्लामिक देश जो हैं तालियां बजा रहे हैं, वो देखने लायक बात है। तीसरा या चौथा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था पेट्रो डॉलर। पेट्रो डॉलर के अंदर क्या किया गया कि सारी की सारी दुनिया को, खासकर सऊदी अरेबिया को यह कहा गया कि आप डॉलर में तेल बेचेंगे तो हम आपके सपोर्ट में खड़े रहेंगे, जो भी है। यानी एक ऐसा तिगड़म बिठाया गया कि पूरी दुनिया का तेल अब सिर्फ और सिर्फ डॉलर के अंदर बेचा जाएगा। बस यहीं से एक नया खेल शुरू हो गया। इसके बदले में ये जो चार चीजें थी, इसके बदले में इन इस्लामिक कंट्रीज को यूरोप और अमेरिका जैसे खुली सोसाइटी के अंदर एंट्री करने का मौका मिल गया।
अब जो लोग शुरू में गए उनके साथ प्रॉब्लम नहीं थी, क्योंकि वो बहुत ही माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी होते थे। क्या हो गया, पूरे देश में हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार घर हैं और उन्हें पता है कि जैसा देश वैसा भेस वाले कंसेप्ट है। घर के अंदर आके तो हम मुसलमान हैं, लेकिन बाहर हम मुसलमान की जगह एक मॉडर्न या क्रिश्चियन जो भी इंसान है उसकी तरह रहेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो यहां शुरू में इतनी प्रॉब्लम आई नहीं, लेकिन धीरे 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 धीरे, और मजे की बात लिबरलाइज्ड सोसाइटी है। लिबरलाइज्ड सोसाइटी में शुरू में जो लोग मुस्लिम्स गए उस उनको कोई समस्या नहीं थी, सारे भाई भाई थे, क्योंकि वो उन्हें मुस्लिम के नाम पर नहीं बल्कि एक इंसान के तौर पर देख रहे थे। क्रिश्चियन वर्ल्ड तो पूरे का पूरा इस्लाम के तौर पर देख रहा था। हिंदुइज्म में भी अगर, इंडिया में भी अगर आप देखें तो इस क्रिश्चियंस या आ, क्या नाम है, अंग्रेज़ों से लड़ते लड़ते कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत हिंदू मुस्लिम एकता स्थापित हुई। बाद में पार्टीशन के बाद उसमें जहर भी घुला, लेकिन भारत सरकार ने बहुत ही शांति के साथ, बहुत ही तरीके के साथ मुस्लिम्स को अपने मतलब मुस्लिम्स को काफ़ी ज़्यादा राइट्स दिए, स्पेशल राइट्स दिए। आर्टिकल 25 से 28 एक माइनॉरिटी के नाम पर कर दिया, जिसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा अगर किसी ने उठाया तो वो मुस्लिम से उठाया। तो कहने का ओवरऑल मतलब ये है कि पूरी दुनिया के अंदर मुसलमान जो है वो अप्रॉक्सीमेट नाइनटीन एटीज़ नाइन्टीज़ तक शांत रहा। क्यों? क्योंकि अभी तक पूरी दुनिया में मुसलमान केवल मुस्लिम देशों में तो 100% या 99.9% होते थे, लेकिन बाकी दुनिया के किसी भी देश में एक सिग्निफिकेंट नंबर नहीं होता था। और एक देश से दूसरे देश में जाने के अंदर कोल्ड वॉर टाइम में नाइनटीन नाइंटीज़ से पहले बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस होती थी, बहुत ज़्यादा महंगा, बहुत ज़्यादा ताकत लगती थी। इसी वजह से बहुत ज़्यादा इधर से उधर लोग नहीं घूम पाते थे। नतीजा उसका ये होता था कि कहीं ना कहीं एक लिमिटेड पार्ट पूरी दुनिया के अंदर सेक्शन मौजूद था मुस्लिम्स का। लेकिन जैसे ही कोल्ड वॉर खत्म होता है, end of cold war changed this world, cold war ended. अब एक तरफ इस कोल्ड वॉर ने जो मारा या ये कोल्ड वॉर खत्म हुआ, इसके साथ ही माने या ना माने एज ऑफ इंटरनेट शुरू हुई। आप इस चीज को ध्यान दें कि एज ऑफ इंटरनेट शुरू हुई जो दुनिया को एक क्लिक की दूरी पर ले जाने में कामयाब हुई। यानी अभी तक अमेरिका कॉल करने के लिए आपको जो फोन की घंटी बजानी पड़ती थी और वो फोन की घंटी कोई भी बीच में बैठा हुआ इंसान सुन सकता था, अब एक क्लिक दूर है, आप मेल कर सकते थे, आप वेबसाइट बना सकते थे, आप डार्क वेब बना सकते थे और न जाने आप क्या-क्या कर सकते थे। दूसरी तरफ कोल्ड वॉर की वजह से बॉर्डर्स ओपन, बॉर्डर्स ओपन, ये जो बॉर्डर्स थे ये खुल गए और यहां से क्वाइट फ्री क्वाइट फ्री पासेज लोगों को मिलना शुरू हो गया। यानी पहले जो वीज़ा रिस्ट्रिक्शंस थी अब वो वीज़ा रिस्ट्रिक्शंस कम होने लगी और जैसे जैसे ये वीज़ा रिस्ट्रिक्शंस कम होने लगी, ज़्यादा से ज़्यादा लोग दुनिया में इधर से उधर ट्रैवल करने लगे और इसमें सबसे बड़ा फायदा कहीं ना कहीं रेडिकलाइज्ड माइंडसेट, रेडिकलाइज्ड मुस्लिम्स को होने लगा, जो पाकिस्तान से लेकर बांग्लादेश से लेकर सऊदी अरेबिया, अरब देशों से लेकर जहां-जहां मुस्लिम्स थे, उन्होंने अब यूरोप और अमेरिका, बेहतर ज़िंदगी के लिए यूरोप और अमेरिका जैसे देशों में जाना शुरू किया। ये वही लोग हैं जिन्हें Afghanistan, Pakistan, Iran, Saudi Arabia, Syria से लेकर अंगोला से लेकर अलग-अलग जो भी मुस्लिम देश हैं, उन सब के अंदर अमेरिका ने ही अफगानिस्तान वॉर के अंदर लड़ने के लिए रेडिकलाइज किया था। अमेरिका ने ही इनको कट्टर इस्लाम की परिभाषा समझाई थी। अमेरिका ने ही इनको बताया था कि इस्लाम इज इन डेंजर। और ये वो लोग हो चुके थे जिन्होंने इस्लाम को, जिन्होंने इस्लाम को स्टेट से ऊपर माना। Islam is greater than state या Islam is greater than religion माना। यहां से कहानी आगे बढ़ती। जब ये इस्लाम को स्टेट से आगे बना लेंगे तो स्टेट से आगे निकाल देंगे, तो यहां अब यूरोप में एक रिलीजियसली माइंडसेट या रेडिकलाइज्ड मुस्लिम्स का एक बैच पहुंचना शुरू होता है। और वो वो लोग थे जिन्होंने रिलीजन के नाम पर या तो लड़ाई लड़ी थी या वो लड़ाई देखी थी। एक तरफ कोल्ड वॉर ने रिस्ट्रिक्शंस खत्म करी तो ज़्यादा से ज़्यादा मुस्लिम्स जो हैं अपने वार टॉर्न कंट्रीज से भागकर या शिफ्ट होकर अमेरिका और यूरोप में जाना शुरू हो जाते हैं। और दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर इंटरनेट का एज आ रहा है। और तीसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं पेट्रोल और डीजल की जो इकोनॉमी थी, पेट्रोल और डीजल की इकोनॉमी से मिडल ईस्ट के अंदर बहुत ज़्यादा पैसा आना शुरू हो रहा था, यानी इनकी वेल्थ बढ़ना शुरू हो रही थी। यहां से केरला स्टोरी आपको दिखाई देगी। तभी आपको एकदम से देखेंगे दुबई से लेकर यूएई से लेकर कतर से लेकर जेद्दा से लेकर आ, सारे के सारे एकदम से रईस होना शुरू होते हैं। इंडिया से बहुत बड़ी वर्कफोर्स वहां जाती है और इन सबके पास जो पैसा आया वहां वो पैसा वहां की इस्लामिक, क्योंकि साइंस एंड टेक्नोलॉजी तो आपने इन्हें पढ़ाई नहीं है, मोटिवेट तो आपने किसी तरीके से इन्हें किया नहीं है, आपने सिर्फ और सिर्फ इनसे पैसा कमाया, इनको पैसा दिया है और पैसा दिया वो भी रिलीजियसली माइंडसेट, रेडिकलाइज्ड माइंडसेट के लोगों के हाथ में। तो उन लोगों ने क्या किया, अब ये पैसा रिलीजियस रिलीजियस क्या नाम है, स्प्रेड के लिए इस्तेमाल करना शुरू किया। यानी रिलीजियस वर्क्स के लिए, रिलीजन के स्प्रेड के लिए, रिलीजन को आगे बढ़ाने के लिए इस्तेमाल करना शुरू किया। और जब ये पैसा अब यूरोप पहुंचने लगा तो सोचकर देखिए यहां अब था क्या मामला। यहीं से एक तीसरा सेक्शन शुरू हुआ। ये जो अब लोग जो पहुंचने लगे, अच्छा ये जो रेडिकल माइंडसेट वाले लोग अब यूरोप में पहुंचेंगे, वो पहले वाले मुसलमानों को भी रेडिकलाइज करें कि भैया तुम भी ज़्यादा मुसलमान हो जाओ। जो पहले यूरोप जाके बुर्का नहीं पहन रही थी लेडी, अब उसको भी कह रहे तुम बुर्का पहनो। जो पहले दाढ़ी नहीं रख रहा था उसको भी कह रहे हैं दाढ़ी रखो। जो पहले ऊंचा पजामा नहीं पहन रखा था अब उसे भी कह रहे हैं ऊंचा पजामा पहनो। यानी कोट पैंट तक तो ठीक है, लेकिन पैंट टखनों से ऊपर पहनेंगे जाकिर नाइक की तरह। पहनने में कोई समस्या नहीं है, लेकिन जो माइंडसेट है उससे समस्या है। पहली बार यूरोप के लोगों को लगना शुरू हुआ कि यार हम लिबरल हैं। अब प्रॉब्लम यही तो आई, यूरोप का आम आदमी लिबरल है और यूरोप का जो आम आदमी वो तो लिबरल है, लेकिन यूरोप में आने वाला ये जो नया बाशिंदा है ये ओवर रिलीजियस है, रिलीजियसली ऑर्थोडॉक्स है। अब ये अपने राइट्स क्लेम कर रहा है। तो पहली बार यूरोपियन को लगा कि यार वो फ्रीडम में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कर ले। लेकिन जब वो उस राइट्स के नाम पर दूसरे वाले, भाई क्रिश्चियंस की तो आदत है, वो तो पता नहीं जीसस क्राइस्ट और उसकी माँ तक की पता नहीं कौन सी पॉर्न मूवी बनाते हुए नजर आते हैं, वो किसी को नहीं बख्शते। और दूसरी तरफ ये है कि तुम बोल के दिखाओ, सरतन से जुदा टाइप। अब यहां ये कॉन्फ्लिक्ट बहुत लो लेवल पर सही लेकिन शुरू हुए। अभी तक यूरोप के लोगों को समझ में नहीं आया कि हो क्या रहा है, बिल्कुल वैसे ही जैसे इंडिया के लोगों को समझ में नहीं आया कि हो क्या रहा है, लेकिन एक लो इंटेंसिटी वॉर शुरू हो चुका था। वो ये वही वॉर था जो Global Islamic Agenda जो शुरू हुआ कहां से, इस्लाम के स्प्रेड से, लेकिन उसे हाईजैक किसने कर लिया, यूरोपियन कंट्रीज ने। अब इस Global Islamic Agenda को जो यूरोपियन कंट्रीज के कंट्रोल में था वो अब कहीं ना कहीं इस्लामिक रेडिकल्स के कंट्रोल में आ चुका था, इस्लामिक रेडिकल्स के कंट्रोल में आ चुका था और जबरदस्त लेवल पर आ चुका था। ये जो इस्लामिक रेडिकल्स थे इनके पास अब सोचकर देखिए पेट्रोल से आया हुआ फाइनेंस है, पेट्रोल से आया हुआ फाइनेंस है, एक तरीके का जो पॉपुलेशन जो है, एक सिग्निफिकेंट पॉपुलेशन जो है, या यूं कहें एक कम्युनिटी जो है वो यूरोप के अंदर प्रेजेंट है, चाहे एक परसेंट से लेकर पांच परसेंट कुछ भी। साथ में अब इनके पास एक इंटरनेट जैसी फैसिलिटी भी उपलब्ध है जहां पर ये अपने सऊदी अरेबिया या किसी भी इस्लामिक कंट्री में बैठकर यूरोप के किसी भी घर के अंदर उससे जुड़कर उसको रेडिकलाइज कर सकते थे। अब आप सोचकर देखिए, यहां असलियत में तीन चीजें इन रेडिकल माइंडसेट के मुस्लिम्स के पास इकट्ठा हो चुकी थी। इन तीन चीजों को अब ऐसे प्रमोट किया गया कि भाई हम असलियत में old glory of Islam establish करना करेंगे, ओल्ड ग्लोरी ऑफ इस्लाम हम यहां पर एस्टेब्लिश करेंगे। और ये जो ओल्ड ग्लोरी ऑफ इस्लाम है, इसमें किसी भी तरीके से विक्ट्री ऑफ इस्लाम होनी चाहिए। अब ये, ये चीज तो जानते हैं कि भले ही पैसा है, भले ही कहीं ना कहीं आपके पास पॉपुलेशन यूरोप से लेकर दुनिया के हर देश में मौजूद है, भले ही आपके पास इंटरनेट है, लेकिन आपके पास ना तो टेक्नोलॉजी है, ना ही आपके पास वेपन है, ना ही आपके पास स्ट्रेंथ है। ये अच्छे तरीके से जानते हैं कि किसी भी लड़ाई को लड़ने के लिए ना तो आपके पास वेपन है, ना टेक्नोलॉजी है, ना प्लानिंग है, ना स्ट्रेंथ, कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी लड़ाई तो लड़नी है। ऐसे में समझिए, ताकतवर होगा वो सीने पे वार करेगा, कमजोर होगा वो पीठ पे वार करेगा, और जो हद कमजोर होगा वो आपकी जड़ें काटेगा, वो घुन की तरह आपकी जड़ों में लगेगा, आस्तीन का सांप बनेगा। यहां अब वो तीसरे वाला फेज आस्तीन का सांप बनने की तैयारी शुरू हो गई। इसी को कहा गया लो इंटेंसिटी वॉर, या यूं कहें एक silent war against non Muslims of this world. Silent war against non Muslims of this world, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे समझिएगा। अब दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में ये वॉर शुरू हो चुका है। एक बात क्लियर शब्दों में समझ लीजिए, this war is not about Allah. ये युद्ध अल्लाह के लिए बिल्कुल नहीं है, ये युद्ध इस्लाम के लिए बिल्कुल नहीं है, ये युद्ध एक आइडियोलॉजी के लिए है कि ये मेरे आइडिया के अकॉर्डिंग मैं जैसे कहता हूं, मैं जैसे रहता हूं, मेरे जैसा बनोगे तो तो ठीक है, वरना I would not do anything openly, but I would not let you live peacefully. मैं अभी कमजोर हूं, तुम्हें अभी तुम्हें तुम्हारे सामने नहीं बोलूंगा, मैं शांत दिखूंगा, लेकिन अंदर ही अंदर वो बंदा कह रहा होता है कि तुझे जीने तो नहीं दूंगा मैं, क्योंकि तू मेरे जैसा क्यों नहीं बन रहा, और तू मेरे जैसा बनेगा तभी होगा। अब ऐसे सामने वाला अगर कोई कुछ कहेगा तो ओवैसी जैसे छाती पीटे हैं, अगर सामने वाला कुछ ज्यादा एट्रोसिटीज करेगा तो विक्टिम कार्ड है। टीवी डिबेट्स के अंदर डिस्ट्रैक्शन करने वाली पूरी एक फौज है और ग्राउंड लेवल पर लड़का और लड़की दोनों के दोनों लगे हुए हैं, दोनों के दोनों लगे हुए हैं कन्वर्जन करवाने में। ये समझिए, अब ये कन्वर्जन अलग-अलग लेवल का है। ये आपको ब्रिटेन, ये आपको अलग-अलग देशों में अलग-अलग फॉर्म्स में मिलेगा। ये जो एजेंडा है ना, ये आपको अमेरिका के अंदर इल्हान उमर नाम की जो लेडी है उसके तरीके से मिलेगा कि ये पूरी दुनिया के अंदर इस्लाम का जो विक्टिम कार्ड है वो खेलने में लगी रहती है। पूरी दुनिया में जहां पर भी इस्लाम का मामला होता है वहां खड़ी होकर नजर आएगी आपको। ये जो लेडी है यहाँ, ये आपको यूनाइटेड किंगडम में ग्रूमिंग गैंग्स की फॉर्म में नजर आएंगे, जो पहले 12-13 साल की, दस दस बारह बारह पंद्रह पंद्रह साल की जो ब्रिटिश लड़कियां, वाइट लड़कियां थी उनको टारगेट करते थे। बाद में अलग-अलग सिखों, सिख लड़कियों को टारगेट करने लगे, फिर हिंदू लड़कियों को टारगेट करने लगे। अभी जो क्या नाम है सोहेला ब्रेवरमैन ने जो शोर मचाया कि भाई ये जो मामला है, ये आ, क्या नाम है वाइट्स का मामला जो है वो आपको देखना पड़ेगा कि किस तरीके से यहाँ पर सारी की सारी सिचुएशंस हैं, ठीक है, और कैसे पाकिस्तान से ओरिजिनेटेड जो मुस्लिम्स हैं वो किस तरीके से ग्रूमिंग गैंग्स चला रहे हैं। और यहाँ तक कि ब्रिटेन की जो पार्लियामेंट हाउस का हाउस ऑफ लॉर्ड्स का मेंबर जो नासिर अहमद है वो भी ग्रूमिंग गैंग का, ग्रूमिंग गैंग का ही सरगना निकला। अब इसी तरीके से अगर आप ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में देखेंगे तो आपको बॉम्ब ब्लास्ट होते हुए नजर आएंगे। आपको श्रीलंका के अंदर देखेंगे तो बॉम्ब ब्लास्ट होते हुए नजर आएंगे। आप बर्मा के अंदर देखेंगे तो कहीं ना कहीं रोहिंग्या इशू नजर आएगा। अगर आप इंडिया में देखोगे तो time to time, period to period या एरिया टू एरिया आपको सारे केसेस अलग-अलग मिलेंगे। कश्मीर के अंदर एक्सोडस की फॉर्म में मिलेगा, बंगाल के अंदर कहीं ना कहीं माइग्रेशन की फॉर्म में मिलेगा, और केरला के अंदर कहीं ना कहीं पीएफआई और लव जिहाद की फॉर्म में मिलेगा। अब सोचकर देखो पीएफआई, अब ये नाम भी एक अलग ही लेवल पर हो गया, PFI popular front of India, इसमें कहीं मुस्लिम का नाम ही नहीं है, लेकिन और टारगेट क्या है दो हज़ार सैंतालीस तक, यानी अगले 20-25 साल के अंदर हम पूरा इस्लामिक स्टेट, मतलब इस इंडिया को इस्लामिक बना, बना के रख देंगे। और यहाँ ये लेबनान के अंदर भी हमास की फॉर्म में मौजूद है, ये आपको सीरिया के अंदर भी अलग फॉर्म में मौजूद होंगे। हर तरीके से यहाँ पर ये अलग-अलग गैंग्स के फॉर्म में मौजूद है। केरला स्टोरी इसका एक एग्जाम्पल है।
अगर आप केरला स्टोरी या कश्मीर स्टोरी या दिल्ली रायट्स या लव जिहाद या किसी भी ऐसे मामले को इंडिविजुअली देखते हैं तो मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा गड़बड़ है। क्योंकि देखिए, जब तक रिलीजियस कांग्रेगेशन मस्जिदों में होता रहेगा, फ्राइडे नमाज से पहले पढ़ पढ़ के बहुत सारे मैसेजेस सुनाए जाते रहेंगे, कहीं ना कहीं उनको रेडिकलाइज किया जाता रहेगा। उस अजान के कंटेंट के, अजान के बाद जो भी पॉलिटिकल या रिलीजियस डिस्कशन होता है वो कहीं ना कहीं रेडिकलाइज होगा। ये माइंडसेट चेंज हो ही नहीं सकता, ये माइंडसेट कभी भी चेंज नहीं हो सकता। तो जो केरला वाला मामला है उसमें अगर आइडिया देखो तो इस्लामाइजेशन, अगर आप फाइनेंस देखोगे तो गल्फ कंट्रीज से खूब पैसा आ रहा है, अगर आप वर्कफोर्स देखोगे तो हर मुस्लिम लड़का या लड़की या ज़्यादातर मुस्लिम लड़का या लड़की इस मामले में आपको कहीं ना कहीं, क्योंकि ये कहा गया है ना कि अगर आप एक Non-Muslim को मुस्लिम बना देते हैं तो आपको जन्नत नसीब हो, तो हर आदमी एक Non-Muslim को अगर मुस्लिम बनाएगा तो जन्नत तो नसीब होगी, तो चाहे लड़का हो चाहे लड़की, दोनों के दोनों लगे हुए हैं। और आजकल तो सुनने में आता है कि हर किसी की रेट लिस्ट फिक्स है और सब चीज़ें, और जिस तरीके से मामला है वो तो बड़े ही खतरनाक तरीके से है। मैंने अपने बचपन का एक मामला और एक अपने रिश्तेदारी का एक मामला आपको बता भी दिया। अब उसके बाद टारगेट क्या, every non Muslim of the world, हर वो Non-Muslim, अभी फिलहाल मुस्लिम मुस्लिम को तो कन्वर्ट करेगा नहीं ना, Non-Muslim को मुस्लिम में कन्वर्ट करने का जो टारगेट है वो यहां पर है। अब सवाल ये है, सॉल्यूशन क्या है? देखिए, अगर आप सरकारों से उम्मीद करेंगे सरकार किसी भी तरीके की एक फेस टू फेस वॉर शुरू करेंगी, तो देखिए एक स्ट्रेट फॉरवर्ड बात है, फेस टू फेस वॉर या किसी भी तरीके का कैंपेन शुरू करने से पहले सरकार भी एक लाख बार सोचेगी, क्योंकि यहां माने या ना माने एक मामला जो है वो सिविल वॉर का फियर है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका ओनली सॉल्यूशन इज अवेयरनेस. हमें अपने बच्चों को दो तरीके से अवेयर करना होगा कि व्हाट इज गोइंग ऑन. ऐसी मूवीज दिखाओ, और केरला स्टोरी जैसी तो मूवी पक्का दिखाओ कि व्हाट इज गोइंग ऑन. एक दूसरा, हमें अपने रिलीजन को भी समझना पड़ेगा कि यार वो कितना साइंटिफिक है। यार छोटी सी बात यह है, दुनिया का कोई दूसरे रिलीजन की ऐसी औकात नहीं जो प्लेनेट बेस्ड रिलेटिव पोजीशन आपके जन्म के टाइम पे आपकी बता दे। प्लेनेट बेस्ड रिलेटिव पोजीशन, अगर आप अनपढ़ हैं और मेरी इस वर्ड को नहीं समझ पा रहे हैं तो ये आपकी कमजोरी है। आपकी जो जन्म कुंडली है ना, वो आपके ग्रहों के अनुसार, नौ ग्रहों और बाकी दूसरे उसके परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन के अनुसार कहां पर आप थे उसकी पर्टिकुलर डिग्री बता के पूरे भविष्य का एक चार्ट बना देता है। पंडित बैठे बैठे तो आप उस साइंटिफिकली प्रूवन रिलीजन के मेंबर हैं, उसको मानने वाले हैं, जिसमें freedom of religion is the integral part of Hinduism. दुनिया के किसी भी धर्म के अंदर इतनी फ्रीडम नहीं है कि आप अपने हिसाब से अपने विश्वास को डिसाइड कर सकें। वो और डीप में जाएंगे तो समझ में आएगा कि इंसान के तरीके से भगवान है, भगवान के हिसाब से इंसान नहीं। तभी लिखी गई है का चौपाई है कि जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। अगर आप ध्यान से बैठ के समझेंगे तो ये हमारे फ्रीडम ऑफ रिलीजन का बेस्ट पार्ट है। यानी मेरे को लगता है कि मुझे हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए तो करेंगे, मेरी वाइफ को लगता है कि खाटू श्याम जी की पूजा करनी चाहिए तो करेंगे, मेरी माँ को लगता है कि भोले बाबा की पूजा करनी चाहिए तो करेंगे, मेरे छोटे भाई को लगता है कि पूजा नहीं करनी चाहिए तो नहीं करेगा। ये फ्रीडम ऑफ रिलीजन है और उसके समझने के लिए भी बुद्धि चाहिए, और नहीं समझ में आता। और रही बात जो मैं उस मूवी में देख रहा था कि भगवान होता तो तेरी रक्षा करता, और भाई भगवान होता तो रक्षा करता, तो भैया ऐसी तो दुनिया के अंदर न जाने कितनी महिलाओं के हलाला भी हो रही हैं, तो रक्षा तो उनकी भी नहीं हो रही। न जाने दुनिया में कहाँ कहाँ रेप हो जाते हैं, उनकी भी रक्षा नहीं हो रही। न जाने कितने अनाथ हो रहे हैं, उनकी भी रक्षा नहीं हो रही। पाकिस्तान में न जाने कितने भूख से मर रहे हैं, उनकी भी रक्षा नहीं हो रही। अफगानिस्तान के अंदर ठंड से मर गए, पता नहीं, उनकी भी रक्षा नहीं हो रही। तो शक्ति अगर इतनी ही, यही क्राइटेरिया अगर शक्ति और दूसरी चीज़ों का होता है, और जो जलील इंसान सड़क के ऊपर लड़कियों को छेड़ता है, तो सीधी सी बात है भाई, अगर इतना ही है तो उनके प्राइवेट पार्ट्स को काट देना चाहिए, उनको मरने मार उनको मारने के लिए तैयार रहना चाहिए। और ऐसे दो चार की बलि दे दी जाएगी जो सड़कों के ऊपर लड़कियों को छेड़ते हुए नजर आते हैं, तो सिस्टम अपने आप सही हो जाएगा। क्योंकि कोर्ट में प्रूव करना बड़ा मुश्किल काम होता है कि लड़कियां जो है वो छेड़ी गई। कहने को तो बड़े सख्त कानून है, लेकिन रियलिटी, लेकिन उस लड़की को थोड़ा सा खुद ताकतवर और निपटा के उसके मतलब बिटवीन द लेग्स ऐसा मारे कि बंदा मर जाए। तो लड़कियों को शक वो सशक्त होना चाहिए। देवी देवता या कोई भी गॉड भगवान कुछ भी आकर या अल्लाह वहां पर आकर खड़े होकर आपकी मदद हर टाइम नहीं कर सकता। आपको अपने से शुरुआत करनी पड़ेगी, सबसे बड़ी बात। अब रही बात लास्ट है फिर कि भाई दो चार बार रिवर्स लव जिहाद भी कर दिया जाए। अगर लव जिहाद जिस तरीके से आप देखें तो उसको उसी की भाषा में समझाने के लिए दो चार वॉलेंटियर्स खड़े हो और वैसा ही कुछ रिवर्स फॉर्म में करें, ताकि उसे भी पता लगे कि भाई टिट फॉर टैट है। क्योंकि ये चीज़ लव जिहाद करने वाले जाहिलों को समझनी पड़ेगी कि हिंदू कम्युनिटी अगर पीछे इस मामले में पड़ गई जैसा कि आजकल एक मैंने आज वीडियो देखा था, उसके ऊपर भी बनाऊंगा, फियर नज़र आ रहा है कि ज़्यादा अवेयर हो गई और एक बार इस तरीके से पीछे पड़ गई तो मुझे ऐसा लगता है कि इस रिवर्स लव जिहाद के चक्कर के अंदर मुस्लिम लड़कों को लड़कियां मिलनी बंद हो जाएगी। तो अपनी सुरक्षा अपने हाथ है और कम्युनल हार्मनी बनाए रखना सबकी जिम्मेदारी है। ऐसा नहीं है कि किसी मेजॉरिटी की ही है, मेजॉरिटी को तो जिम्मेदार होना ही होना है, माइनॉरिटी की भी उतनी ही जिम्मेदारी है कि वो भी इतनी एग्रेसिव ना हो या इतना ओवरलोडेड विद रिलीजन ना हो कि उसको झेल पाना मुश्किल हो जाए। तो दोस्तों अभी इसका सॉल्यूशन तक हम पहुंच चुके हैं। बाकी ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, काफ़ी टाइम हो चुका है इसको बनाने के लिए। लास्ट में जब आ, मेरी फ्रेंड से बात हो गई तो मेरे को एक पर्टिकुलर डायमेंशन भी मिल गई और शायद आज का वीडियो कुछ ज़्यादा ही लंबा होता हुआ नज़र आ रहा है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और मेरे इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी ये वीडियो जल्दी से जल्दी आप लोगों तक पहुंच सके। धन्यवाद।